हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो गाइस ये जो वीडियो रहने वाली है आपके लिए, इस वीडियो में आज आपको बताएंगे Redmi 9 Power के कुछ Tips And Tricks और हिडन फीचर्स की बात यहाँ पे हम करने वाले हैं। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है, बस वीडियो आपको कंप्लीट देखना होगा गाइस, और सिंपल सिंपल से स्टेप्स रहने जिनको आप फॉलो करके इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद अपने फ़ोन के अंदर काफ़ी कुछ चेंज कर सकते हो। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले इसकी स्क्रीन से स्टार्ट करते हैं। अगर यहाँ पे आप लेफ्ट स्वाइप कर दो करते हो तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ देखने को मिलती है, जैसे कि आपका असिस्टेंट, ठीक है, और आपका क्लीनर वगैरह रहेगा। और यहाँ पे आप देखेंगे तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ देखने को मिल जाती हैं। आपके एप्लीकेशंस जो आपको रिक्वायरमेंट रहते हैं, काफ़ी सारे यहाँ पे एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ क्रिकेट की अपडेट भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे गाइज आप D T H recharge, Paytm वगैरह, मतलब बहुत सारे शॉर्टकट्स बोल सकते हैं आप, यहाँ पे आपको देखने को मिल सकते हैं। आप यहाँ से कैब बुक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये सारी चीज़ देखने को मिल जाती हैं, जो कि एक हिसाब से काफ़ी अच्छी चीज़ भी रहती है। तो अगर अपने फ़ोन के अंदर आपको क्विक कुछ भी करना है तो इस साइड आके आप कर सकते हैं, ठीक है। तो एक इस प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद बात यहाँ पे गाइज करें इसकी होम स्क्रीन की, तो आपको टू फिंगर से पिंच आउट करेंगे आप, ठीक है, पिंच इन करते हैं, टू फिंगर से पिंच इन करेंगे आप तो आपके सामने यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ देखने को मिलती हैं। जैसे कि गाइज अगर आप यहाँ पे इन एप्लीकेशन को यहाँ से सिलेक्ट करके इनको रिमूव करना चाहते हो, ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे अगर आप एक एप्लीकेशन पे क्लिक करके यहाँ से इसको आप रिमूव कर सकते हैं, लेकिन आप डबल एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से इसको अनइंस्टॉल कर सकते हो। तो ये आप बात आपको याद रखनी है, आप मल्टीपल एप्लीकेशन को भी एक साथ अनइंस्टॉल कर सकते हो। साथ ही साथ गाइज अगर आप यहाँ पे इन चार एप्लीकेशन को ड्रैग डाउन करना चाहें तो आप एक साथ इनको ड्रैग डाउन भी करा सकते हैं किसी भी पेज पे, ठीक है। इस वाले पेज पे ड्रैग डाउन करना है, इस पे करना है, या फिर इस वाले पे करना है, या फिर इसी पे करना है, कोई भी पेज पे आप यहाँ पे इनको ईजी तरीके से ड्रैग डाउन भी करा सकते हो। गाइज इसके बाद आप यहाँ पे देखोगे तो आपको ऑप्शन देखने को मिलता है यहाँ पे वॉलपेपर का। वॉलपेपर आप यहाँ से लाइव चेंज कर सकते हो। तो चलिए हम वॉलपेपर चेंज करने का ट्राई करते हैं। इस पर आपको टैप कर लेना है। जैसे ही आप इस पर टैप करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे काफ़ी सारे वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। वॉलपेपर भी आप यहाँ से ट्राई कर सकते हो, काफ़ी अच्छे अच्छे वॉलपेपर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आके आप थीम देख सकते हो, ठीक है। तो आपको यहाँ पे थीम भी देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि गाइज आप यहाँ पे आप देख पा रहे होगे तो थीम भी आपको देखने को मिल जाते हैं। वॉलपेपर, ठीक है। रिंगटोन्स चेक करना चाहें तो आप यहाँ से रिंगटोन भी देख सकते हैं अपने फ़ोन के लिए, ठीक है। फ़ॉन्ट्स की अगर बात करें, फ़ॉन्ट्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, आप अपने फ़ॉन्ट्स भी चेंज कर सकते हैं इस फ़ोन के अंदर। तो लिटरली आपको काफ़ी सारे फ़ॉन्ट्स देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आप फ़ॉन्ट चेंज करना चाहते हो, आप रिंगटोन चेंज करना चाहें, आप वॉलपेपर चेंज करना चाहें, या फिर थीम चेंज करना चाहें, तो बहुत सारी चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपकी प्रोफाइल है, माई पेज पे जाके अपनी प्रोफाइल के बारे में यहाँ से आप देख सकते हो कितने थीम आपने डाउनलोड किए, कितने फॉन्ट हैं, कितने लॉक स्टाइल हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये सारी चीज़ देखने को मिल जाती है। तो कस्टमाइजेशन सेटिंग्स रहती हैं इसके अंदर, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे कस्टमाइज थीम भी कर पाएंगे आप। तो यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ आपको अवेलेबल देखने को मिल जाती है। तो मेरे हिसाब से ये फीचर्स इस फ़ोन के अंदर काफ़ी हद तक अच्छे हैं। इसके बाद गाइस अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपको ऑप्शन देखने को मिलता है सेटिंग का। तो सेटिंग वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखोगे तो ट्रांजिशन इफेक्ट है, तो ट्रांजिशन इफेक्ट को आप पहले चेक कर लें। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका स्लाइड हो रखा है, ठीक है।
यहाँ से आप इस पर चेक कर सकते हैं, ठीक है। काफ़ी सारे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। तो तीन चार इफेक्ट हैं जो कि आपको देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पे भी हैं, ठीक है। तो जौन सा इफेक्ट आपको पसंद हो, जो भी इफेक्ट आप अच्छा समझते हैं अपने लिए, वो इफेक्ट आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद गाइस यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको विजिट्स देखने को मिल जाएगा। विजिट्स के बारे में मैंने आपको अभी तक नहीं बताया, तो विजिट्स क्या होता है पहले उस बारे में हम आपको बता देते हैं। तो विजिट्स में आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपके सामने काफ़ी सारे विजिट्स देखने को मिल जाते हैं। क्विक फंक्शन बोल सकते हैं आप इनको, जैसे कि आपका क्लीनर चाहिए, आपको लॉक चाहिए, आपको वाईफाई चाहिए, आपको टॉर्च चाहिए, ठीक है, मोबाइल डाटा चाहिए, क्लॉक, ये सारी चीज़ें अपनी होम स्क्रीन पर लगा सकते हो, ठीक है। कैलकुलेटर चाहिए तो यहाँ से आपको प्रेस एंड होल्ड रखना और यहाँ पर इसको प्रेस ड्रॉप कर दें तो ये आपका कैलकुलेटर यहाँ पर रहेगा हमेशा, ठीक है। आपको सिंपल कुछ भी करना है, आप अपना हिसाब किताब लगा सकते हैं आप, ठीक है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे कर सकते हैं अपने विजिट्स का यूज। इसके बाद सेटिंग में एक बार फिर चलते हैं गाइस। सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ पे देखोगे तो आपको होम स्क्रीन लेआउट देखने को मिलेगा, जो कि फाइव इंटू सिक्स हो रखा है, यानी कि एक तरफ आपको पाँच एप्लीकेशन और इस साइड आपको छः एप्लीकेशन देखने को मिलेंगी, जो कि हो रखा है फाइव इंटू सिक्स। इसके बाद यहाँ पे आप फोर इंटू सिक्स भी कर सकते हैं इसको। साथ ही साथ आप यहाँ पे देखोगे तो fill cells of uninstall apps, अगर आप कोई एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करते हैं तो उसकी जगह ऑटोमेटिकली दूसरा ऐप्स आ जाता है, ठीक है गाइस। उसके बाद आप यहाँ पे देखोगे तो आपको लॉक होम स्क्रीन आइकॉन देखने को मिल जाएगा, आप अपनी होम स्क्रीन लेआउट को लॉक कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पे मोर में जाइएगा। मोर में जाने के बाद आपको काफ़ी सारी चीज़ देखने को मिल जाती है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो डिफ़ॉल्ट लॉन्चर आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे सिस्टम लॉन्चर है, ठीक है। इसको आप यहाँ से डिफ़ॉल्ट लॉन्चर को इसके अंदर कोई भी लॉन्चर डाउनलोड करके इसको यूज़ कर सकते हैं। तो लॉन्चर अगर आपको बदलना हो तो यहीं से आप यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद गाइज आप यहाँ पे देखोगे तो आपको होम स्क्रीन देखने को मिलेगा। तो होम स्क्रीन पे आपको टैप करना है और ये आपका रेगुलर हो रखा है, ठीक है। ये विद ऐप ड्रॉर हो जाएगा, यहाँ से आप अपने ऐप ड्रॉर के साथ भी जा सकते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ रहने वाली है। इस सब के बाद गाइज यहाँ पे आप देखोगे तो आपको फिर से वही एक ऑप्शन यहाँ पे भी देखने को मिलता है, fill cells of uninstalled app, ठीक है। यहाँ पे आप आइकॉन साइज को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जो आपके एप्लीकेशन मतलब रहते हैं उनका आइकॉन जो साइज रहता है उसको आप यहाँ पे स्मॉल, ठीक है, एक्स्ट्रा स्मॉल या फिर मीडियम, लार्ज, एक्स्ट्रा लार्ज, इस प्रकार से अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे इसको स्मॉल ही रहने देते हैं। साथ ही साथ गाइज यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे शो मेमोरी स्टेटस देखने को मिल जाता है, तो अपना मेमोरी स्टेटस चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपका मेमोरी स्टेटस आपको शो होगा, यहाँ पे आप देख पा रहे होगे, ठीक है। अगर आप इसको अभी यहीं पे ऑफ कर देते हैं, चलिए हम यहाँ पे अब ऑफ कर दे देते हैं एक बार। ओके, गलत जगह आ गए हम, सेटिंग में चलते हैं। सेटिंग में नहीं जाना हमको, होम स्क्रीन पे जाना है, ठीक है। तो अगर आप इसको ऑफ करना चाहें, जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे तो आप इनको ऑफ भी कर सकते हो, यहाँ से आपको ये सब चीज़ देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। अभी आपका जो two point two G B off four G B available है, ठीक है। तो इसको अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो सेटिंग में आपको जाना है, ठीक है। डन सेटिंग में चलते हैं यहाँ से हम फटाफट और मोर पे क्लिक करते हैं और इस चीज़ को ऑफ कर दें यहाँ से अगर हम, तब आपको ये देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। यहाँ से आपका रिमूव हो जाता है बैटरी स्टेटस, ओके।
अगर गाइज आप अपने फ़ोन के अंदर स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हो तो उसकी सेटिंग भी आपको देखने को मिलेगी। इस फ़ोन के अंदर आपको नोटिफिकेशन सेंटर में जाना है, ठीक है। यहाँ पे आपको दूसरी तरफ आना है, यहाँ पे यहाँ पे आप देख पा रहे होगे आपको स्क्रीन रिकॉर्डर का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इसको प्रेस एंड होल्ड रखते हैं हम और यहाँ पे आप देख पाओगे तो ये एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग है। यहाँ पे हम और भी कर सकते हैं यहाँ से इस पर क्लिक करके, ठीक है। इस पर क्लिक करके यहाँ से आप और स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हो। आपको यहाँ से स्टार्ट कर देना है और स्क्रीन रिकॉर्डिंग इसकी हो रही है। तो इस प्रकार से आप इस फ़ोन के अंदर स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। और गाइज आपको इस फ़ोन के अंदर एक स्क्रीनशॉट लेने का भी एक आपको जेस्चर देखने को मिलता है कि आप अपनी स्क्रीन पे हैं तो आपको सिर्फ तीन फिंगर लेनी है और तीन फिंगर से स्वाइप डाउन कर देना है और आप स्क्रीनशॉट टेक कर सकते हो, ठीक है गाइज। अगर आप इसको सेंड करना चाहते हैं या फिर किसी को शेयर करना चाहते हैं तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि आप वो कैसे कर पाएंगे। अगर आप स्क्रीनशॉट को शेयर करना चाहते हैं तो आपको इस प्रकार से स्क्रीनशॉट टेक कर लेना है और यहाँ पे आपको सेंड का ऑप्शन देखने को मिलता है। आप सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और आपके सामने जितने भी आपके शेयरेबल प्लेटफॉर्म होंगे वो सब आपके सामने आ जाते हैं। जैसे स्टोरीज हो गया, आपका व्हाट्सअप हो गया, फेसबुक हो गया, ये सारी चीज़ पर आप इसको एक साथ शेयर कर सकते हैं, ठीक है। और इस पर अगर आप क्लिक कर लेंगे तो आपका डिलीट हो जाएगा आफ्टर शेयरिंग। जैसे ही आप इसको डिलीट करेंगे ये आपकी गैलरी के अंदर से डिलीट हो जाता है। तो ये फीचर भी आपको इस फ़ोन के अंदर काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाता है, तो आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और बाकी आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो आपको पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन को प्रेस एंड होल्ड रखना है, ठीक है। दोनों को एक साथ प्रेस करना है गाइस और आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। तो ये मेथड भी रहता है आपको स्क्रीनशॉट लेने का। तो ये सब ट्राई करके भी आप इस फ़ोन के अंदर स्क्रीनशॉट ले सकते हो। गाइज इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छे अच्छे और भी जेस्चर देखने को मिलते हैं। आपको सेटिंग में जाना है, सेटिंग में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स का, तो आपको एडिशनल सेटिंग पे टैप कर लेना है। एडिशनल सेटिंग पे आने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा एक ऑप्शन क्विक बॉल, तो क्विक बॉल पे आपको क्लिक कर लेना है। क्विक बॉल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप टर्न ऑन क्विक बॉल पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको क्विक बॉल टर्न ऑन करा लेनी है। तो जैसे कि गाइज यहाँ पे आप देखोगे तो आपको काफ़ी सारी चीज़ देखने को मिलती है। जैसे आप यहाँ पे टर्न ऑन कराओगे तो आपको एक यहाँ पे बॉल सी दिखाई दे रही होगी, I hope कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ये वाला, ठीक है। आपको इस पर टैप कर लेना है। जैसे ही आप इस पर टैप करते हो तो आपके सामने काफ़ी सारी चीज़ आ जाती हैं, ठीक है। जैसे कि आपका recent task, back button, home button, lock और स्क्रीनशॉट, ये सारी चीज़ आप यहाँ से ले सकते हो और ये काफ़ी अच्छे तरीके से आपके लिए वर्क भी करती है, जैसे कि आपने भी यहाँ पर देखा होगा। तो इस प्रकार से आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे अगर आप इसको ऑफ करना चाहें तो यहाँ से आप इसको ऑफ भी कर सकते हो, तब आपका यहाँ से रिमूव हो जाता है। तो क्विक बॉल का इस्तेमाल करेंगे आप तो काफ़ी बेनिफिट वाली चीज़ रहती है आपको, एक तरीके से आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हो। गाइस साथ ही मैं आपको बता दूं कि आपको यहाँ पे वन हैंड मोड भी देखने को मिल जाता है, तो आपको यहाँ पे वन हैंड मोड पे क्लिक कर लेना है। और जैसे ही आप वन हैंड मोड पे क्लिक करेंगे तो अब आप यहाँ पे देखोगे तो आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिए जा रहे हैं, आपको मिडिल से स्वाइप करना है, तब आप इस प्रकार से इनको वन हैंड में ला सकते हो, ठीक है। इस प्रकार से बोल रहे तो हम इसको स्टार्ट कर लेते हैं और ये तो भी हमारा होम स्क्रीन पे पहुंचा। चलिए हम ट्राई करते हैं बाकी इसको वन हैंड में लाने का इस तरीके से, अगर ये हो जाए तो। नहीं हो रहा ना, तो इसको पहले हम देख लेते हैं कि क्यों नहीं हो रहा। तो यहाँ हम सेटिंग में आते हैं, <clears throat> ओके। तो यहाँ पे आपका क्विक क्विक मोड ऑन है, तो आप इसको कैसे वन हैंड ला सकते हो, इसको हम फाइव इंटू सिक्स कर लें तो आपका इसका स्क्रीन का साइज़ थोड़ा बढ़ जाता है।
ओके, और यहाँ से आपका फोर इंटू सिक्स ही रहने देते हैं। चलिए ट्राई करते हैं कि ये कैसे आएगा वन हैंड मोड में। इसको हम देख रहे हैं, यहाँ से स्टार्ट नहीं करना, हमको कुछ और करना है भाई, क्या हो रहा है। ओके, वन हैंड मोड लाने में हमें दिक्कत हो रही है, बट यहाँ पे ऐसे इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, स्वाइप लेफ्ट और right from the home button to pull the screen closer on one side. ठीक है साहब, चलिए यही ट्राई कर लेते हैं। ओके, हो गया। तो इस प्रकार से आपको ये करना है, ठीक है गाइस। चलिए एक बार फिर से ट्राई करते हैं। ओके, यहाँ से आप इसको बैक बैक कर सकते हैं और इस प्रकार से हमने फिर से ट्राई किया इसको, इधर हो गया। तो इस प्रकार से आप इसको कर सकते हो। तो I hope guys कि आप समझ गए होंगे कि कैसे आप वन हैंड मोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको भी करके दिखाया है, थोड़ा टाइम मेरे को भी लगा, बट आप इसको यूज़ करना सीख जाएंगे जब आप दो एक बार इसको यूज़ कर लेंगे। तो वन हैंड मोड भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल फीचर रहने वाला है। इस फ़ोन के अंदर आप इसका इस्तेमाल करेंगे अच्छे से तो आपको वन हैंड मोड काफ़ी अच्छा रहता है, क्योंकि आपको एक हाथ से इस फ़ोन को आप ईजी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो ये फीचर भी आपके लिए one of the best feature रह सकता है। गाइज आपके फ़ोन के अंदर आपको बैटरी परसेंटेज या फिर बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में अगर जानना है तो वो भी आप इसके अंदर कर सकते हो। यहाँ पे आपको बैटरी परफॉर्मेंस का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। तो गाइज यहाँ पे आप बैटरी परसेंटेज तो शो करा ही सकते हो अपनी, उसके साथ ही साथ मैं आपको बता दूं आप अपनी इसके अंदर बैटरी सर्वर मोड लगा सकते हो, जिसकी थ्रू आपका जो एक प्रकार से बोल सकते हैं आपका फ़ोन का जो बैटरी बैकअप है वो काफ़ी अच्छा चलता है। तो यहाँ से आप इसको इनेबल करेंगे तो आपका ये आप यहाँ पे देख पाओगे 42 आवर्स और 3 मिनट बैटरी चलेगी अभी भी इसका इस्तेमाल करने के बाद। तो इसका ये भी आप एक यूज़ कर सकते हैं जो काफ़ी बढ़िया है। विदाउट इसके यूज़ करेंगे आपको यहाँ पे तो 27 आवर्स और 20 मिनट्स चलेगी। 27 आवर्स काफ़ी कम होते हैं, ठीक है, कंपेयर टू 42 आवर्स के अंदर, ठीक है। तो यहाँ से आप ये भी देख सकते हो, बैटरी यूज स्टेटस देख सकते हैं आप, ठीक है, ऐप बैटरी सर्विस देख सर्वर देख सकते हैं। यहाँ से शेड्यूल्ड पावर ऑन ऑफ भी कर सकते हैं आप अपने फ़ोन को। सपोज कीजिएगा इस आपको फ़ोन बंद कराना है रात के 2 बजे या 3 बजे, तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है, ठीक है। पावर ऑन करानी है तो किसी भी टाइम पर अपने फ़ोन को पावर ऑन करा सकते हैं ऑफ करने के बाद। तो ये फीचर आपको इस फ़ोन के अंदर देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग रहते हैं और इन फीचर्स का आप जरूर से में भी यूज़ करना है। यहाँ पे आपको सेटिंग का आइकन देखने को मिल जाता है, यहाँ पे आप सेटिंग्स देख सकते हैं इसकी बैटरी सर्वर की, ठीक है। Turn on mobile data when device is locked, अगर आपने मोबाइल डाटा को लॉक कर, मतलब मोबाइल डाटा जो आपका ऑन है इसको अगर आप ऑफ करना चाहें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे आपकी डिस्प्ले ऑफ होगी यानी डिवाइस ऑफ होगा, बंद होगा, लॉक लगेगा, उसके 5 मिनट बाद आपका ऑटोमेटिकली डाटा ऑफ हो जाएगा, 30 मिनट बाद हो सकता है। तो ये सेटिंग का आप यूज़ कर सकते हैं जो कि काफ़ी बढ़िया सेटिंग है। इसको आप हिडन सेटिंग्स बोल सकते हैं। जैसे ही आप अपने फ़ोन को लॉक कर देंगे आप उसके 10 मिनट बाद आपके मोबाइल का जो डाटा है वो भी ऑफ हो जाता है। तो इसका इस्तेमाल ज़रूर से आप कर सकते हैं। तो I hope guys कि आपको ये सारे फीचर भी ज़रूर से पसंद आए होंगे। गाइज आपको अगर नोटिफिकेशन के रिलेटेड कोई सेटिंग्स चाहिए कि आपको किन एप्लीकेशन की नोटिफिकेशन चाहिए और किन एप्लीकेशन की नोटिफिकेशन नहीं चाहिए, तो वो भी ये फीचर आपको इस फोन के अंदर देखने को मिल जाता है। आपको सिंपल सा यहाँ पर नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देखोगे तो आपके सामने जितने भी आपके एप्लीकेशन है उनकी सेटिंग्स देखने को मिल जाती है। आप किन किन एप्लीकेशन की यहाँ पे नोटिफिकेशन लेना चाहते हैं उसको आप ऑफ कर दें और जिनकी आपको नहीं लेना उसको ऑफ कर दें और जिनकी नोटिफिकेशन आपको शो करानी है उसको इनेबल रहने दें। तो यहाँ से आप नोटिफिकेशन की सेटिंग देख सकते हैं जो कि काफ़ी बढ़िया रहती है आपको कि किस चीज़ की आपको नोटिफिकेशन शो करानी है और किस चीज़ की आपको नोटिफिकेशन शो नहीं करानी। तो ये एक one of the best feature आप बोल सकते हैं इस फ़ोन के अंदर, आप इसका इस्तेमाल ज़रूर से कर सकते हैं गाइस। और बाकी आपको यहाँ पे नॉर्मल सेटिंग्स देखने को मिली जाती हैं, आपका डिस्प्ले के रिलेटेड भी काफ़ी सारी सेटिंग्स देखने को मिलेंगी आपको। तो यहाँ से आपको डिस्प्ले के अंदर जाना है, अगर आपको इसकी सेटिंग्स देखनी है तो आपको यहाँ पे जो आपका ब्राइटनेस लेवल है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हो, ठीक है गाइस। उसके साथ ही साथ आप यहाँ पे देखोगे तो रीडिंग मोड भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो रीडिंग मोड का अगर आप इस्तेमाल करना चाहें तो यहाँ से आप रीडिंग मोड का इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे आपकी डिस्प्ले थोड़ी येलो टाइप की हो जाती है और आप इसको शेड्यूल भी कर सकते हो, टाइम टू टाइम इसको ऑन ऑफ भी करा सकते हो। तो ये फीचर्स, वाह, ये फीचर्स तो वाकई शानदार लगा मेरे को। अगर पढ़ाई के रिलेटेड आपको वीडियो देखनी थी तो ये फीचर आपके लिए ज़रूर लाभदायक रहेगा। उसके बाद यहाँ से आप देखेंगे तो आपको डार्क मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से आप डार्क मोड पर क्लिक करके इसका डार्क मोड ऑन कर सकते हो एक क्लिक के साथ, तो ये डार्क मोड में चला जाता है आपका फ़ोन। यहाँ से आप इसको ऑफ भी कर सकते हो, साथ ही साथ आप इसको शेड्यूल्ड भी कर सकते हो टाइम के हिसाब से कि रात के सात बजे से आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली डार्क मोड में चला जाए और सुबह सात बजे ऑटोमेटिकली आपका वो लाइट मोड में वापस आ जाए। तो इसका ज़रूर से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तरीके से आप देखेंगे तो आपके अच्छे फीचर्स आप इसको बोल सकते हैं। सिस्टम फॉन्ट देख सकते हैं आप यहाँ से, टेक्स्ट साइज आप इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं, अभी मीडियम है, आप इसको लार्ज कर सकते हैं, एक्स्ट्रा लार्ज कर सकते हैं, ठीक है। और इसको भी मीडियम ही हम रहने देते हैं। तो ये सब सेटिंग्स आपको देखने को मिलती हैं। साथ ही साथ आपको ऑटो रोटेट स्क्रीन वाली सेटिंग्स भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, जो कि आप यहाँ से जरूर से देख सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आपको नॉच और स्टेटस बार वाली सेटिंग्स भी देखने को मिलेगी, तो उस पर आपको टैप करना है और यहाँ पर टैप करने के बाद आप हाइड नॉच, अपनी नॉच को हाइड कर सकते हैं, ठीक है। हाइड नॉच मतलब नॉच जो है इंडिविजुअल ऐप के लिए आप यहाँ से हाइड कर सकते हो, किन किन एप्लीकेशन को आपको नॉच हाइड करनी है तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं। ऑटो रखी है, इनको आप हाइड भी करा सकते हैं। साथ ही साथ फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको काफ़ी सारी चीज़ देखने को मिल जाती हैं। Show icon for incoming notification, आपकी जो नोटिफिकेशन आएगी उसके लिए ऊपर आपको आइकॉन देखने, आइकॉन के ऊपर देखने को मिलेगा कि उसके ऊपर आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलती है, ठीक है। सो कनेक्शन स्पीड, आपकी जो कनेक्शन स्पीड है कि कितनी स्पीड आ रही है यहाँ पे देख पाएंगे आप। इसको ऑफ कर देंगे आप तो यहाँ से रिमूव हो जाएगी, इसको ऑन कर देंगे तो यहाँ से आप स्पीड देख पाएंगे कि आपके फ़ोन के अंदर कितनी स्पीड आ रही है। तो इस चीज़ का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ से आप बैटरी परसेंट, बैटरी इंडिकेटर जो कि परसेंटेज हो रखा है इन द आइकॉन, जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे फोर्टी फिफ्टी टू परसेंट है, इसको आप यहाँ से ग्राफिक्स भी कर सकते हो तो ग्राफिक्स हो गया, ठीक है। इसको आप यहाँ से नेक्स्ट टू द आइकॉन कर सकते हो तो आइकॉन के बाहर भी हो जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपनी सेटिंग्स को कस्टमाइज़ कर सकते हो। तो आई होप कि आपको ये सेटिंग्स जो जितनी मैंने आपको बताई हैं जरूर से आपको पसंद आई होंगी, क्योंकि काफ़ी हद तक मैंने आपको एक हिडन फीचर्स आप इन सबको बोल सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया है, क्योंकि फिर लोग मेरे को बोलते हैं नीचे कमेंट में कि इसमें हिडन क्या है, हिडन फीचर क्या है, तो ये सब आप हिडन ही बोल सकते हो, एक प्रकार से इनको हिडन ही फीचर्स बोला जाता है। तो गाइज आई होप कि आपको ये हमारी Tips And Tricks की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो, वीडियो को लाइक कर दो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी हेल्पफुल वाली वीडियो लेके आते रहते हैं। तो मिलते हैं हमसे किसी अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.